Hello friend, welcome to Loveinter10 YouTube channel. Loveinter10 YouTube channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? दोस्तों वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन टिप्स के बारे में। अगर आप इन तीन टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपका पार्टनर आपको अपनाने के लिए तरसेगा। जी हाँ दोस्तों, जो इंसान आपको छोड़ के गया था, आपका पार्टनर आपको छोड़ के गया था, जिससे आप प्यार कर रहे हैं, वो इंसान आपको छोड़ के जा रहा है, तो आप ये तीन काम करते हैं तो हंड्रेड टेन परसेंट मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपका पार्टनर आपको अपनाने के लिए तरसेगा। जो इंसान आपको छोड़ के जा रहा था, छोड़ के गया है, वो इंसान आपको अपनाने के लिए तड़पेगा, वो इंसान आपको पाने के लिए तड़प उठेगा, ऐसा आप करेंगे तो। तो इसलिए ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव हो जाता है, इसको आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये वीडियो आगे आपकी हेल्प जरूर करेगा। ये वीडियो गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों कैटेगरी के लिए समान रूप से उपयोगी होगा, इसको अपने हिसाब से आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एक एक करके पॉइंट को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला पॉइंट है जो आपको करना है, पहला काम है जो आपको करना है वो ये है कि कभी भी आप नफ़रत मत करना। जी हाँ दोस्तों, कभी भी आप हेट मत करना अपने पार्टनर से। अगर आपने ज़रा सा भी अपने पार्टनर से सच्चा प्यार किया था या आप उससे सच्चा प्यार कर रहे हैं तो कभी भी आप उससे नफ़रत मत करना, उसे हेट मत करना। भले ही वो इंसान आपको मिले या ना मिले, उससे आप नफ़रत मत करना। ये बात मेरी आप गांठ में ज़रूर बांध लीजिएगा अगर आप ऐसा करने जा रहे हैं तो, मतलब कि उसे आप तड़पाना चाहते हैं, फिर से वो इंसान आपकी लाइफ में आए, आप ऐसा चाहते हैं तो आप उससे कभी भी नफ़रत मत करिएगा। वो इंसान आपको भले ही छोड़ के गया है लेकिन आपको उसे हेट नहीं करना है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत सारे लोगों की लाइफ में होता है कि जिस इंसान को छोड़ा गया होता है, जिस इंसान को मतलब वो इंसान छोड़ के जाता है, तो वो इंसान क्या करता है कि वो हेट करना स्टार्ट कर देता है, मतलब कि उसे वो खुद ही सज़ा देना स्टार्ट कर देता है। उसको उसके किए की सज़ा क्या ही मिलेगी, उल्टा वो और ज़्यादा भाव खाने लगेगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है, उसको उसके किए की सज़ा नेचर खुद ही देगा, आपको बस शांत रहना है, कभी भी उससे नफरत नहीं करनी है। आप पहले उसकी लाइफ में थे वैसा आप नॉर्मली बिहेव अपनी लाइफ में करते रहिए, कभी भी उसे हेट मत करिएगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। मेरा पहला पॉइंट है, पहली टिप्स है, इसको आप गांठ में बांध लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं और दूसरी पॉइंट की बात करते हैं। दूसरी टिप्स है जिसको आपको फॉलो करना है, अगर आप चाहते हो कि आपका पार्टनर आपको पाने के लिए तरसे, तो पहले पॉइंट के बाद आपको दूसरा काम करना है, वो ये है कि कंप्लीटली गायब हो जाओ, कंप्लीटली डिसअपियर हो जाओ। जी हाँ दोस्तों, देखिए एक होता है गायब हो जाना और एक होता है कंप्लीटली गायब हो जाना। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप समझिए कंप्लीटली गायब हो जाओ, ऐसा नहीं कि आप गायब तो हुए लेकिन पूरी तरह से आप डिसअपियर नहीं हुए। मैं यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जैसे कि गायब होने का मतलब है कि एक हफ्ते के लिए पूरी तरह से सारी एक्टिविटी बंद कर देना। जैसे कि आप अपने जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहाँ पर एक्टिविटीज़ दिखाते हैं तो वहाँ पर कोई भी एक्टिविटीज़ मत करिए, मतलब कि कम्प्लीटली गायब हो जाइए, कुछ भी मत करिए। और एक बात आप ध्यान रखिए कि आपको उनको ब्लॉक नहीं करना है। अगर आपने उनको ब्लॉक किया तो आप मेरे उस पहले पॉइंट पर आप खरे नहीं उतरेंगे। ध्यान रहे आपको उससे ब्लॉक नहीं करना है। मैं यहाँ पर आपको कम्प्लीटली गायब होने के लिए बोल रहा हूँ, तो आप कम्प्लीटली गायब हो जाइए, कुछ भी एक्टिविटी मत करिए। फिर आप देखिए इसका रिजल्ट कितना अच्छा मिलता है, इसका इम्पैक्ट बहुत ही बढ़िया पड़ेगा आपके पार्टनर के ऊपर। वो एकदम वो एकदम से तड़प उठेगा आपको देखने के लिए कि यार ऐसा क्या हुआ, अब तो ये तो बिल्कुल भाव ही नहीं दे रहा, ऐसा क्या हो गया, आ, लग रहा है कि मैंने कुछ गलत कर दिया। इस तरह से उसके मन में भाव जागने लगेंगे अगर आप ये काम करेंगे तो। तो ये मेरा दूसरा पॉइंट हो गया, दूसरी टिप्स हो गई। I hope आप इसको समझ गए होंगे। अब बात करते हैं इसके बाद आपको तीसरा काम कौन सा करना है। तो तीसरा काम आपको करना है इसके बाद वो ये है कि इम्प्रूव your self. जी हाँ दोस्तों, आप अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करें। उन दो काम को करने के बाद वो पहली जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं, पहला है जो आपको उनसे हेट नहीं करना है, मतलब कि आप उनसे नफरत नहीं करेंगे। दूसरा है कम्प्लीटली डिसअपीयर हो जाएंगे, अपनी सारी एक्टिविटीज़ बंद कर देंगे। उसके बाद आप अपने आप को इम्प्रूव करेंगे, पहले से ज़्यादा आपको इम्प्रूव करना है, मतलब कि उनको नज़र नहीं आ रहे हैं आप, लेकिन अपने ऊपर आप काम करना स्टार्ट कर चुके हैं। पहले जितना एक्टिव आप दिखते थे उससे ज़्यादा अट्रैक्टिव एक्टिव आप अब दिखने लगेंगे, मतलब कि अपने ऊपर और ज़्यादा काम करिए। देखिए आप भले ही पहले से बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव थे, एक्टिव थे, लेकिन उनकी नज़रों में जितना आप थे उनसे कहीं अधिक ज़्यादा आप अपने आप को और ज़्यादा निखारिए और ज़्यादा इम्प्रूव कीजिए। इससे क्या होगा कि जब आप दोबारा उनकी नज़रों में कभी आएंगे तो उनके माइंड में एकदम से सेंस जाएगा कि यार इनके ऊपर तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा है, ये तो और ज़्यादा मतलब कि अब तो पहले से ज़्यादा बहुत ज़्यादा बदल गए हैं, क्या बात है, मतलब कि इनके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। तो एकदम से वो ऐसा मतलब कंफ्यूज हो जाएगा और तड़पने लगेगा आपसे बात करने के लिए, आपको पाने के लिए। तो ये जो तीन काम आप करते हैं जो मैंने आपको बताए हैं, अगर कोई आपको छोड़ के जाता है तो आप करते हैं तो 100% मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपका पार्टनर आपको पाने के लिए ज़रूर तड़पेगा यदि आप इन तीन काम को करते हैं तो। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, ये तीन टिप्स आपको पसंद आए होंगे। और एंड में अभी तक आपने हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को नोटिफिकेशन करके ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपकी कोई भी कमेंट वगैरह है लव लाइफ को लेकर प्रॉब्लम तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, आपके प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आपको अवश्य दिया जाएगा। और एंड में अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। और एंड में अभी तक आपने हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं तो कॉल फ्री में एप्लीकेशन के द्वारा मुझसे बात कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching, धन्यवाद दोस्तों।